घर के जगड़ों से हैं परिशान तो करें मोती धारन, जाने इसके फाइदे अधिकतर लोगों को जीवन में कई तरह की परिशानी और समस्यों का सामना करना पढ़ा है हर व्यक्ति के पास किसी न किसी तरह का दुख रहता ही है मगर इसका उपायव हर किसी के पास नहीं होता है वही मोती एक ऐसा रतना होता है जो आपकी कई तरह की समस्यों का हल निकाल सकता है मोती की चमक हर किसी को समोहित कर लेती है जो मनुश्य इसका इस्तिमाल करते हैं उन्हें इसका भरपूर फाइदा मिलता है वही आज हम आपको मोती के इस्तिमाल के क्या-क्या लाब होते हैं इसके बारे में बताने जा रहे हैं, तो आए ये जानते हैं, अगर आप पारिवारी का लह से परिशान हैं, तो मोती का इस्तिमाल आपका जीवन बदल सकता हैं, अगर पती पत्नी के बीच हमेशा ही जगडा लडाई होती रहती हैं और यह लंबे समय से चल रहा है तो पत्नी को मोती की माला पाहनी चाहिए इससे जगड़ा रोग सकता हैं साथ ही साथ घर में सुक शांती और सम्रिधी का वास होता हैं वही अगर घर में किसी बच्चे की बवियत खराब रहती हैं और वे ठीक नहीं हो रहा हैं तो यहां भी मोती असरदार साबित हो सकती हैं बच्चे को चांदी के चंद्रमा में मोती डाल कर गले में माला की तरह धारन करा दें यह उपायर रामबान साबित हो सकता हैं वही अगर आपके जीवन में असमंजस की स्थिती बनी रहती हैं तो यह बड़ी समस्या ह इस वज़े से कई बार आप ने लेने में भी सक्षम नहीं होते हैं, इसका कई बार आपको बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है। ऐसी स्थिती में घर में भगवान श्री गनेश को स्थापित करें और उन्हें मोर्ती का हार पहनाए इससे आपके मस्तिश में स्थिरता आएगी आप ने लेने में सक्षम होंगे।